Jammu में आतंकियों ने 9 से 12 जून तक रियासी, कठुआ और डोडा जिलों में हमला किया था। इस हमले के बाद ये आतंकी घने जंगलों में जाकर छिप गए थे और तभी से सुरक्षा बलों ने इनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया। कुछ आतंकियों को मौत के घाट उतार भी दिया गया है, लेकिन कुछ अभी भी जंगलों में ही छिपे हैं। और ऐसे में हमले के अलर्ट को लेकर पूरे Jammu Kashmir में सुरक्षा बलों की तैनाती कर दी गई है। खबर है कि कठुआ जिले के कई इलाकों में पिछले कुछ दिनों से संदिग्ध देखे जाने की सूचनाएं लगातार सामने भी आ रही। ऐसे ही एक सूचना बरनोटी इलाके से मिली। इसके बाद कठुआ police मौके पर पहुंची और इलाके में छानबीन की, लेकिन मौके पर कुछ भी नहीं मिला। जो जानकारी सामने आ रही उसके मुताबिक बरनोटी इलाके की रहने वाली एक महिला ने बताया कि उसने अपने घर के नजदीक छिपे एक संदिग्ध को देखा है। महिला के मुताबिक उस संदिग्ध के पास तेज धार हथियार था। उसने तुरंत इसकी सूचना आसपास के लोगों को दी। इलाके के लोगों ने फिर police को सूचित किया। मौके पर पहुंची police द्वारा इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाया गया, लेकिन शायद संदिग्ध तब तक वहां से निकल चुका था और मौके पर कुछ भी नहीं मिला। वहीं इससे पहले भी दोमाना और अखनूर में हमले होने का इनपुट मिलने के बाद सुरक्षा बलों ने उस इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाया था और ऐसे किसी भी हमले के अलर्ट को लेकर पूरे Jammu Kashmir में सुरक्षा चाक चौबंद है। रात में भी सुरक्षा बलों की ओर से पैनी नजर रखी जा रही। नाके से गुजरने वाले हर राहगीरों और वाहनों की चेकिंग की जा रही। घने जंगल वाले इलाकों में ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा। police मोबाइल वैनों के माध्यम से सब पर नजर रखी जा रही। हर इलाके में police बल तैनात किया गया है। सीमा के साथ लगते ग्रामीण इलाकों में भी सुरक्षा बल मुस्तैद है। शहर में बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन में विशेष गश्ती बल चेकिंग कर रहा। कुल मिलाकर किसी भी हमले को रोकने के लिए सुरक्षा बल पूरी तरह से तैयार है। जिन जगहों पर आतंकियों के छिपे होने की आशंका है, उन इलाकों में सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा। घने जंगल वाले इलाकों में भी सुरक्षा बल मुस्तैद है। कुछ समय की बात है, आतंकियों का खात्मा आज नहीं तो कल होकर ही रहेगा। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत तक।